नमस्कार, आप सभी का Mahadev classes में स्वागत है। मैं आज आपके सामने मुकुल चंद्र डे के बारे में बताने जा रही हूँ। इससे पहले आप सभी मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है, और कमेंट भी कीजिएगा। तो आज हमारा टॉपिक है मुकुल चंद्र डे। तो आज हमारा टॉपिक है मुकुल चंद्र डे। क्या है हमारा टॉपिक? मुकुल चंद्र डे। तो मुकुल चंद्र डे जो थे, इनका जन्म उन्नीस सौ पिचानवे, अठारह सौ, सॉरी, अठारह सौ पचानवे में श्रीधर बेला बांग्लादेश में हुआ था। तो इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? श्रीधर वेला बांग्लादेश में हुआ था। इनके जो थे पिता का क्या नाम था? कालू चंद्र था। इनके पिता का क्या नाम था? कालू चंद्र था। और माता का पूर्ण पूर्णा शशि देवी। क्या नाम था? पूर्णा शशि देवी। और इन्होंने जो थी मुकुल चंद्र डे जो थे, इन्होंने शिक्षा कहाँ से ग्रहण की थी? तो इन्होंने शिक्षा जो थी 1912 के आसपास जो है शांति निकेतन से ग्रहण की थी। कहाँ से की थी? शांति निकेतन से ग्रहण की थी। इनके कलागुरु जो थे वो या किसके अंतर्गत इन्होंने शिक्षा ली थी? तो वो ली थी इन्होंने रविंद्रनाथ ठाकुर या रविंद्रनाथ टैगोर और अविंद्रनाथ टैगोर या ठाकुर के सानिध्य में। तो ये जो थे, इनका जो कहने में ये आता है कि इनका जो पालन पोषण जो था वो भी इन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर के यहाँ पर ही हुआ था। इनके भाई का नाम जो था वो क्या था? मुकुल, वो मनीष चंद्र डे। क्या नाम था? मनीष चंद्र डे। मनीष चंद्र डे जो था उनका जन्म हुआ था 1906 में, ठीक है। और आग, आगे मैं बता रही बता रही हूँ रविंद्रनाथ ठाकुर। इन्हें जो है ये एक बहुत महान व्यक्ति थे। इनका, इन्होंने जो है नोबेल प्राइज प्राइज़ इनको प्राप्त हुआ। कौन सा पुरस्कार मिला है? नोबेल। कब मिला है? 1913 में। कब मिला है इनको? 1913 में। किस पर मिला है? गीतांजलि पर। गीतांजलि पर, ठीक है। कि, किसको? रविंद्रनाथ टैगोर को। तो आगे मैं बता रही थी अपना टॉपिक। तो इनकी शिक्षा जो थी रविंद्रनाथ नाथ टैग ठाकुर और रविंद्रनाथ ठाकुर के नेतृत्व में हुई थी। इन्हें जो बरी बकिंघम पैलेस में जो है किंग जॉर्ज, किसके द्वारा? किंग जॉर्ज पंचम, यानी किसके द्वारा? किंग जॉर्ज पंचम के द्वारा जबाली मेडल, कौन सा? जबाली मेडल और कोरोनेशन मेडल प्राप्त हुआ था। कौन कौन किसके द्वारा प्राप्त हुआ था? का इन्हें किंग जॉर्ज पंचम द्वारा। किसको प्राप्त हुआ था? मुकुल चंद्र डे को। इनको जो है भारत, भारत में जो है ड्राई ड्राई पॉइंट एचिंग के निर्माता माने जाते हैं, यानी ड्राई पॉइंट एचिंग का जो कार्य कार्य होता है उसके निर्माता किसे माना जाता है? मुकुल चंद्र डे को। या इनका आविष्कारक किसने किया था भारत में? मुकुल चंद्र डे में। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। एक तो सबसे पहले इनका जन्म कहाँ कब हुआ था, दूसरा इनकी शिक्षा कहाँ पर हुई थी, ये बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट है, और तीसरा इनके गुरु कौन थे, और एक ये वाला क्वेश्चन कि इन इन्हें किसका निर्माता कहा जाता है। तो फिर आगे सन 1928 में ये कलकत्ता कला स्कूल में प्रधानाचार्य नियुक्त हो गए। कहाँ पर नियुक्त हो गए प्रधानाचार्य? कलकत्ता कला स्कूल, जो गवर्नमेंट कलकत्ता स्कूल था उसके जो है ये प्रधानाचार्य नियुक्त हो गए। कौन हो गए नियुक्त? हमारे मुकुल चंद्र डे। इनकी जो थी प्रथम प्रदर्शनी जो थी वो 1928 कोलकाता में लगी थी। कहाँ पर लगी थी इनकी प्रथम प्रदर्शनी? कोल 1928 कोलकाता में लगी थी। इन्होंने जो है कुछ व्यक्ति चित्र भी बनाए, ये व्यक्ति चित्र भी बनाते थे। तो इनके जो प्रसिद्ध व्यक्ति चित्र जो थे उनमें थे महात्मा गांधी। कौन कौन से थे? महात्मा गांधी, एनी बेसेंट और रविंद्रनाथ टैगोर। कौन कौन से थे? रविंद्रनाथ टैगोर, एनी बेसेंट और महात्मा गांधी। इनके कुछ अन्य चित्र भी थे। इनका एक अन्य चित्र था नाव का जीवन। कौन सा था? नाव का जीवन, जो किस माध्यम में था? लकड़ी के ब्लॉक में। किस में था? लकड़ी के ब्लॉक में। और कब बना था ये? 1919 में बना था। कब बना था? 1919 में। किस में था? लकड़ी, लकड़ी के ब्लॉक में। ठीक है, लकड़ी के ब्लॉक में था। किस में था इनका ये चित्र? लकड़ी के ब्लॉक में। फिर उसके बाद जो इनका चित्र जो था नाव का जीवन, किसमें था? नाव का जीवन, ये जो था लकड़ी के ब्लॉक में बना हुआ था। कब बना था? 1919 में। नृत्यरत लड़की, अगला चित्र था इनका नृत्यरत लड़की, लकड़ी लड़की, यानी नृत्य करती हुई लड़की। फिर है अगला चांदनी रात में गंगा। अगला चित्र कौन सा था? चांदनी रात में गंगा। अगला था फिर तर्पण, फिर था फिशर गर्ल। क्या था? Fisher girl. फिर है अगला, ये अगला जो था ये नहीं है, ये गलत है। फिर जो अगला चित्र जो था इनका वो था शकुंतला की विदाई। क्या था? शकुंतला की विदाई। जो और इनकी मृत्यु जो थी वो उन्नीस सौ उन्यासी में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ उन्यासी में हुई थी। तो मैंने क्या बताया आपको कि इनका जन्म कहाँ हुआ था? उन्नीस सौ पिच-, इनका जन्म जो था उन्नीस सौ पचानवे में श्रीधर बेरा बांग्लादेश में हुआ था। पिता का नाम इनके कालूदास था और इनकी शिक्षा जो थी शांति निकेतन में हुई थी। इनके माता का नाम पूर्णा शशि देवी था। इनको जाज परचम द्वारा जवाली पुरस्कार मिला था। इनके गुरु जो थे रविंद्रनाथ टैगोर और अविंद्रनाथ टैगोर थे। ये एचिंग के निर्माता थे। 28 में इन्होंने कहाँ से कलकत्ता विद्यालय में जो है प्राचार्य नियुक्त हुए 1928 में तथा इनकी प्रथम प्रदर्शनी जो थी कहाँ लगी थी? उन कोलकाता में लगी थी। कब लगी थी? 1928 में। इन्होंने एनी बेसेंट और जो बोलते हैं रविन्द्रनाथ टैगोर महात्मा गांधी के क्या बनाए थे? व्यक्ति चित्र बनाए थे। नाव की सवारी जो इनका एक मुख्य चित्र जो था वो इन्होंने लकड़ी के ब्लॉक पर बनाया था। और इनके अन्य चित्र जो थे वो चांदनी रात में गंगा, डांस करती हुई लड़की, तर्पण, फिशर गर्ल, ये चित्र जो है इन्होंने बनाए थे। ये नहीं है, ये, ये गलत है, ठीक है। और इनकी मृत्यु कब हुई थी? इनकी मृत्यु जो थी उन्नीस सौ नवासी में हुई थी। तो मैं इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देती हूँ। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।